मैं खड़ा हो इस समय, यह जो मेरे पीछे बह रही है, बह रहा है, यह नदी नहीं है साथियों, यह नजफगर ड्रेन है, एक नाला है, जो जहरीले पानी का है, जहरीले वेश्ट का है, जो पूरे यह नजफगर ड्रेन में पीछे दो-दो ड्रेन मिलती है, और तब आ करके य के यहां मिल रही है और यहां से यह पूरा जहर का नाला यह जमुनाजी में मिल रहा है सामने सिगनेचर गृज है और मैं सिर्फ यह काम इसलिए कर रहा हूं कि अर्विंड केजरिवाल के जूट को एक्स्पोज कर सकूँ आप देखिए यह वजीराबाद ब्रिज है वो देख के उदर पूरा साफ पानी है जहां में कल खड़ा होकर के दिखा रहा था और इसके उपर हरियाणा से पानी आ रहा है वहां से पानी साफ आता है और यह नजवगर्ड का नाला यह सीदे जमुना मया को प्रदूसित कर देता है सतर परसेंट का कारण यह नाला और इस पे कभी आसक अर्विंद केजरिवाल जी न तो बयान दिये है न यहां कभी देखने आए है और मैं मुद्दा आज ही नहीं उठा रहा हूँ यह मैं लगातार पिछले 5-6 सालों से कर रहा हूँ सांसर बढने के बार और यह हमारी लोग सभा मेरे मेरा सिर्फ इतना उद्श्य है कि अर्विंद केजरिवाल जी मीडिया की आँखों पे पट्टी लगाना बंद करो दिल्ली की जंता की आँखों पे पट्टी लगाना बंद करो सच को स्विकार करो आप यही जहरीला पानी है जिसके कारण दिल्ली के लोगों को चर्म रोग हो रहे है यही जहरीला पानी है जो जमलाजी में जाने से दिल्ली के लोगों के बाल जड़ जा रहे है यही जहरीले पानी का असर है दिल्ली के तटपे रहने वाले लोगों को कैंसर की शिकायते हो रही है तरह-तरह की बिमारियां हो रही है और आप इसका दोस हर्याना को देते हैं इधर तिमारपुर है आगे पूरी दिल्ली बसी हुई है नजब गर्ण दे ते वहां से आ रहा है आप इसको हर्याना का दोस दे देते हैं जिम्मेदारी का प्रदर्सन करें और मैं ये ये मैं इलेक्ट्रोनिक मीडिया के लिए बना रहा हूँ ये मैं प्रिंट मीडिया के लिए बना रहा हूँ कि आप लोग की सच्चाई को देखे और इसका इतना फ्रेसर होना चाहिए इस सरकार पर कि अब यह सरकार झूच न बोल सके आमादमी पाथी की दिल्ली की सरकार और पुरे देश के लोगों को पता चले, उत्राखंड को पता चले, गोवा को पता चले, उत्रπरदेश को पता चले कि इस व्यक्ति के शाषन का सच क्या है अरविंद केज़िवाल के साथन का सच क्या है मैं यह बताना चाहता हूं कि इसको ठीक करना संभव नहीं है कि किसी को मैं बोलता हूं यह नाला पैरियल एक नाला जमना जीनी सो नजी से किनारे कर दो और इसको ट्रीप करो, आसान है, तो मैं मनोज तिवारी उत्तर पुर्वी दिल्ली का सांसद में पूरे दिल्ली के पूरे देश के लोगों को ये द्रिश्य दिखा रहा हूं, अर्विंद केजरिवाल एक्सपोज हो चुके हैं, वो मीडिया के सामने भी जंता के सामने नंगे हो चुके हैं, और इसके लिए खड़ा पनिश्मेंट भी बनता है, जो मानिये सुप्रीम कोर्ट को सुव मोटो लेना चाहिए.